जब से बॉलिवुड में कैटरीना कैफ और विकी कोशल की शादी ने तुल पकड़ा है तब से सलमान के फैंस चिंता में डूबे हुए हैं कि अब सलमान किसके सहारे आगे की जिंदगी बिताएंगे लेकिन दोस्तों कि आपको पता है कि सलमान खान और कैटरीना को अलग होता देख कर बॉलिवुड के अभिनेता विवेक औबरॉय बेहद खुश हैं पर आखिरकार विवेक औबरॉय को इतनी खुशी क्यूं हो रही है क्यूं वो सलमान और कैटरीना के अलग होने पर इतना जा काफी साल पुरानी है क्योंकि इनके जगडे की वज़े एश्वर्या राय थी दरसल हम दिल दे चुके सनम के सेट पर सलमान का अफेर एश्वर्या के साथ शुरू हो गया था करीब दो साल तक रिलेशनशिप में रहने के बाद उनका ब्रेक अप हो गया उस वक्त एश्वर्य ने सलमान पर मार पीट के आरोप भी लगाये थे बाद में जब एश और विवेक करीब आये तो सलमान को बरदाश्ट नहीं हुआ सलमान ने विवेक को फोन करके खूब गालिया दी और जान से माने की धमकी भी दी थी इसी वज़े से विवेक ने प्रेस कॉन्फरेंस बुलाई और सलमान की हरकतों के बारे में मीडिया को बता दिया हलाकि इसका नतीज़ा ये निकला कि एश्वरिया ने भी उन्हें अवॉइड करना शुरू कर दिया था एश्वरिया के मुताबिक विवेक को मामला इस तरह पब्लिक में नहीं लाना चाहिए था इतना ही नहीं फिल्मी इंडस्ट्री में जादतर लोगों ने विवेक को काम देना बंद भी कर दिया हलाकि सल्मान कई इंटर्व्यूज में ये कह चुके हैं कि उन्हें विवेक से कोई भी व्यक्तिगत दिक्कत नहीं है और उन्होंने किसी से भी उन्हें काम देने के लिए मना नहीं किया था पर विवेक को आज भी ऐसा लगता है कि एश्वर्या इन्हें छोड़ कर गई तो सिर्फ उसके पीछे की वज़े सल्मान खान है और ये पिछले 12-13 साल से जो बॉलिवुट में काम नहीं कर पा रहे हैं उसकी वज़े भी सल्मान खान ही है ऐसे में जब इन्होंने कैटरीना को सल्मान को छोड़ कर विकी से शादी करते हुए देखा तो इनके दिल को काफी ठंड़क पहुची है और ये देख कर इन्हें बहुत अच्छा लग रहा है कि जिस सल्मान ने कभी इनका प्यार चीना था उसी सल्मान का प्यार भी खुद उनसे दूर जाकर किसी और के साथ साथ फेरे ले रही है ये देख कर विवेक बहुत ही जादा खुश है इन्हें अब जाकर कई सुकोन मिला है कि सल्मान खान भी अब उनकी तरही तड़पेंगे जैसे कि ये कभी एश्वर्या से दूर होकर तड़पे थे आप अपने जवाब हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और इसी तरह की लेटेस्ट वीडियोज को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें